What's up guys, India का WTC Final खेलना नामुमकिन, क्या Rohit & Co Australia को 4-0 से जीत पाएगी? कुछ नहीं कह सकते अभी, वो क्या कहते हैं, डर का माहौल तो है ही दोस्तों, तो देखते हैं।
पूरा परिवार डरा हुआ है, ऐसे पूरे फैंस डरे हुए हैं।
हाँ, पूरे फैंस डरे हुए हैं। Shubhankar Mishra सर की वीडियो है NewsBook चैनल से। 1 2 3 गो।
क्या वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचना इंडिया के लिए नामुमकिन या ना हटा के भी मुमकिन? वेल, uh, न्यूजीलैंड ने जब इंडिया में कदम रखा था तो हर कोई ये मान रहा था कि यार इंडिया वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेल रही है, क्योंकि इंडिया बहुत डोमिनेट कर रही थी। इंडिया Australia से कहीं ज्यादा पॉइंट्स लेकर नंबर वन बैठी थी, बाकी टीमों और इंडिया में गैप जमीन आसमान का था।
हम्म,
लेकिन न्यूजीलैंड ने इंडिया को इंडिया में ऐसा शॉक दिया कि अब इंडिया के लिए संभव असंभव खेल हो गया।
सिस्टम हैंग हो गया
इंडिया को अपना भी जीतना पड़ेगा और प्रार्थना भी करनी पड़ेगी कि फलानी टीम फलाने से हार जाए, धमाकी टीम इससे हार जाए और हमारे लिए राहें बन जाए। ऐसा इसलिए क्योंकि न्यूजीलैंड ने इंडिया में तीन जीरो से टेस्ट मैच जीतकर इतिहास रचा है। टीम इंडिया ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने की राह फिलहाल अपने लिए मुश्किल कर दी है। बहुत टीमों पर डिपेंडेंट होना, लेकिन WTC Final खेलने के लिए बॉर्डर गावस्कर को जीतना है, यानी ऑस्ट्रेलिया में जाकर ऑस्ट्रेलिया को एक तरफा हराना होगा। Is it possible? Well, इतना आसान तो नहीं है, क्योंकि इंडिया को फिलहाल WTC Final जीतने के लिए पांच में से चार मैच जीतते हैं। ये जो लास्ट मैच हम हारे हैं पच्चीस रनों से, अगर ये जीत जाते तो फिर भी राहें आसान थी। प्रैक्टिकल साउंड होता कि ऑस्ट्रेलिया को आप तीन दो से बॉर्डर गावस्कर हराते और आप अपने लिए राहें बना लेते। अगर ये सीरीज हम जीत जाते तो फिर हमें वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने के लिए ऑस्ट्रेलिया में सिर्फ एक मैच जीतना होता, जो काफी हद तक पॉसिबल था इंडिया के लिए।
पॉइंट,
लेकिन फिलहाल जो कहानी है वो इंडिया को परेशान करने वाली है और इंडिया की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। क्यों, कैसे, कितनी, हम आपको बताते हैं कि अब क्या-क्या कहानी हो सकती है।
ये तो है
पहला, इंडिया को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल पहुंचने के लिए बॉर्डर गावस्कर सीरीज में पांच में चार मैच जीतने होंगे, विच इज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल और वेरी टफ, या बहुत जोर लगाना पड़ेगा।
बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा।
न्यूजीलैंड से हारने के बाद हम जो 74.24 पर थे वहां से 58 पॉइंट पर आ गए। ऑस्ट्रेलिया में एक हार, दो हार और हम काफी पीछे पहुंच जाएंगे। अगर ऑस्ट्रेलिया दो मैच हमें हरा देता है पांच में से, तो भी हमारी राहें बहुत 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 मुश्किल हो जाएंगी और ऑस्ट्रेलिया वाली कहानी काफी क्रिटिकल होने वाली है। इंडिया अगर बॉर्डर गावस्कर सीरीज तीन दो से भी जीत लेती है तो भी इंडिया ऐसा नहीं कि क्लियर को पहुंच जाएगी, फिर हमें डिपेंडेंट होना पड़ेगा बाकी टीमों पर। हालांकि चार जीत, चार जीरो से जीतना बहुत मुश्किल है, क्योंकि आ, इससे पहले भी विराट कोहली या रहाणे जब भी वहां गए हैं तो हम आठ में से केवल चार टेस्ट मैच जीत पाए।
4-0 से जीतना
ये बहुत बड़ी बात है। और इंडिया में rohitsharma पांच टेस्ट हार चुके हैं, जो अजिंक्य रहाणे, विराट कोहली या उससे पहले जितने भी कैप्टन थे उनसे कहीं ज्यादा है। तो फिर इंडिया के लिए 55 पॉइंट से अधिक मेंटेन करना बहुत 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 मुश्किल है। सेकेंड कहानी है कि न्यूजीलैंड के तीन टेस्ट इंग्लैंड से, बाकी न्यूजीलैंड जब एशिया दौरे पर आई थी तब माना था कि यार इंडिया से जीतेगी नहीं, वो श्रीलंका से हार गए थे और अब उनकी कहानी मुश्किल है। लेकिन कीवीज के लिए अब फाइनल में पहुंचना आसान है। न्यूजीलैंड 11 में से 6 टेस्ट मैच जीतकर 54 पॉइंट के साथ फिलहाल फोर्थ नंबर पर है। अगर सीरीज से पहले टीम के मार्क्स देखें तो 37 पॉइंट थे, एक भी हारती तो बाहर हो जाती, लेकिन अब उसके तीन टेस्ट मैच इंग्लैंड से उसके घर में है और अगर न्यूजीलैंड इंग्लैंड को तीन जीरो से हरा देती है तो फिर न्यूजीलैंड इजीली फाइनल में पहुंच जाएगी।
इंग्लैंड।
यानी न्यूजीलैंड के लिए राहें बड़ी आसान हो गई हैं। अगर न्यूजीलैंड तीन मैच जीतती है बचे हुए तो वो दे विल इजीली क्वालिफाई. एक उन्हीं कहानी। Australia को चाहिए चार जीत। Australia ने चार जीत का बॉर्डर गावस्कर से पहले बारह मैच खेले, आठ जीते, तीन हारे, एक ड्रॉ हुआ है। उनके 62 पॉइंट है। सात मैच बाकी हैं। अगर आ, सात मैच में, जिसमें पांच मैच उनके घर पर हैं, दो मैच श्रीलंका में है, अगर वो चार मैच जीतते हैं तो दे विल ऑल्सो क्वालिफाई.
India के खिलाफ, दो श्रीलंका
चार मैच आ, वो चाहेंगे कि वो बॉर्डर गावस्कर में जीत जाएं, क्योंकि श्रीलंका में श्रीलंका बहुत खतरनाक है। ऐसे में बॉर्डर गावस्कर उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस रखने वाली, लेकिन उनके भी चांसेस बहुत ज़्यादा हैं।
इस टाइम पर तो नो डाउट
चार पॉइंट चार मैच जीतते ही आ, वो क्लियर हो जाएंगे। तो अगर बॉर्डर गावस्कर वो अच्छा करते हैं तो उनके चांसेस हैं। दूसरा, इंडिया की मुश्किलें बहुत बढ़ गई। न्यूजीलैंड के अलावा ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, श्रीलंका भी फाइनल में जगह बना सकती है। पांचों टीम जो है टॉप फाइव पोजीशन में, इंग्लैंड, पाकिस्तान, वेस्ट इंडीज, बांग्लादेश उस रेस से बाहर हो चुके हैं।
सबकी भाई एकदम से खुल चुकी है किस्मत।
साउथ अफ्रीका के पास चांस है। साउथ अफ्रीका दो सीरीज है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल में पहुंचने के लिए, और बांग्लादेश को दो जीरो से हराया। अब आठ में से वो चार जीत गए हैं, पांचवें नंबर पर हैं। अगर साउथ अफ्रीका श्रीलंका और पाकिस्तान के खिलाफ दो दो टेस्ट मैच अपने घर में खेलकर जीत जाती है चारों, तो फिर साउथ अफ्रीका जो है वो भी इजीली क्वालिफाई कर जाएगी। साउथ अफ्रीका चार के चार टेस्ट मैच जीती है तो 69 पॉइंट्स के साथ इजीली जगह बना लेगी। एक भी टेस्ट हारी तो 59 से कम हो जाएंगे, जहां पर उनकी कहानी थोड़ी सी मुश्किल हो जाएगी, but they also have chance. Sri Lanka के भी चांसेस हैं। श्रीलंका इंग्लैंड में एक टेस्ट जीता, न्यूजीलैंड को दो जीरो से घर में हराया। फिलहाल थर्ड पॉइंट पर वो हैं। साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया से उनकी सीरीज बाकी है। अब एडवांटेज ये कि साउथ अफ्रीका को साउथ अफ्रीका में जाकर खेलना है, ये डिसएडवांटेज है, और एडवांटेज है कि ऑस्ट्रेलिया से घर में खेलना है। बट अगर चार टेस्ट श्रीलंका भी जाती, चार के चार, तो 69 पॉइंट हो जाएंगे। अगर श्रीलंका चार में तीन भी जीतती तो भी उसकी उम्मीदें जिंदा रहेंगी। हालांकि दो टेस्ट अगर वो जीतते हैं तो फिर उनकी कहानी मुश्किल हो जाएगी। तो फिलहाल ओवरऑल डब्ल्यूटीसी देखिए तो काफी कॉम्प्लिकेटेड हो चुका है, लेकिन जो इंडिया इजीली जीत के जा रही थी, जो इंडिया इजीली पहुंच रही थी, वो इंडिया फिलहाल बहुत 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 मुश्किल है, क्योंकि इससे पहले जो बॉर्डर गावस्कर हमने जीती भी है उनमें भी इतनी आसानी से जीता नहीं हमने। और क्या Australia को हम चार जीरो से या चार एक से हरा पाएंगे?
यही बड़ा टफ है,
दैट्स क्वाइट डिफिकल्ट, क्योंकि इससे पहले ऐसा हुआ नहीं है। सो लेट्स सी, देखते हैं क्या होता है। लेकिन फिलहाल कहानी ये है कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की राहें जो है वो बहुत
देखते हैं क्या होता है।
कठिन है।
बहुत बहुत मुश्किल है। और सबसे बड़ी बात यह भी कि ये सीरीज डिफाइन करेगी कि viratkohli, rohitsharma, gautamgambhir, R Ashwin, ravindrajadeja, इनका फ्यूचर क्या होता है।
क्योंकि ऐसा हो सकता है कि अगर बॉर्डर गवास्कर में हमने शर्मनाक प्रदर्शन किया और हम बाहर हो गए तो हमारी टेस्ट की टीम जो है वो बिल्कुल बाहर बदल जाए, क्योंकि इससे पहले भी बॉर्डर गवास्कर ने कई बार कई प्लेयर बदले, बड़े बड़े दिग्गज जो हैं लक्ष्मण जैसे और
तो बहुतों का रिटायरमेंट आ सकता है, बदल जाए।
हम्म।
कई सारे दिग्गज, वो इन्हीं सीरीज के बाद थैंक यू हो गए। सो लेट्स सी क्या होता है, बट, uh, फिलहाल का, काफी टफ है।
रेस्ट दे दिया गया है।
आपको लगता है इंडिया क्वालिफाई कर पाएगी या रो एरा जो है वो खत्म हो जाएगा?
हम्म
What's your take, let us know. And, uh, निगाहें तो रोहित और विराट एज अ बैट्समैन पर भी रहेंगी कि ये चलते हैं नहीं चलते हैं, क्योंकि ये नहीं चले तो हो सकता है कि ये थैंक यू हो जाए, दोनों थैंक यू हो जाए एक साथ।
थैंक यू वाला वर्ड बिल्कुल सही बोला सर ने, क्योंकि आ, फिर रिटायरमेंट आपको आते हुए दिख सकता है, क्योंकि ये आ, क्योंकि उन्होंने भी रोहित ने बोला था ना कि डिसाइड, मैं 2027 के बारे में सोच रहा हूँ, मैं अभी चैंपियंस ट्रॉफी और WTC को माइंड में लेके हम चल रहे हैं क्योंकि सीरीज ये है, और मुझे लगता है कि अगर हम क्वालिफाई नहीं कर पाए तो आपको रिटायरमेंट आता हुआ दिख जाएगा दोनों का ही टेस्ट क्रिकेट से, और फिर चैंपियंस ट्रॉफी के बाद वनडे से भी।
और मुझे लगता है ये वो वाले नहीं है कि वो ये खुद ही।
हम्म हाँ, लेकिन एज अ फैन तो मैं यही चाहूंगा कि इंडिया क्वालिफाई करे, और मुश्किल है, नामुमकिन नहीं है, लेकिन बहुत मुश्किल है यहाँ से, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में चार मैच लगातार जीतना, सीरीज जीतना भी डिफिकल्ट है, लेकिन मुझे लगता है कि हम थोड़ा सा अच्छा क्रिकेट खेले सीरीज हम जीत सकते हैं, हमने करा है कई बार, लेकिन जो फैक्टर माइंड में पहले से ही है ना कि भाई चार सौ जीतने ही जीतने हैं वो, और हर मैच आपको वैसे ही खेलना पड़ेगा भैया हमें जीतना है।
तो हाँ। हम्म। वो हम्म।
और अभी इंडिया वाली सीरीज से इंडिया न्यूजीलैंड की सीरीज से पहले ऐसा टाइम था कि जब साफ लग रहा था ऑस्ट्रेलिया और इंडिया क्वालिफाई कर जाएंगे, अब ऐसा हो गया सबके ही रास्ते खोल, खोल दिए इंडिया ने हार के, तो इंडिया भी लाइक रुको जरा, शांति बनाई रही है, धक्का मुक्की नहीं होगी, सबको मौका मिलेगा।
कि क्या हाँ।
तो इंडिया जैसा कि लग रहा था कि हम हम तो पहुंचे हुए हैं, किसी ने नहीं सोचा था कि लगभग एक महीने के अंदर इतना बुरा बुरा हमारे साथ हो जाएगा।
हम्म।
हुआ है, गलतियों से क्या सीखना, सीखने के लिए कुछ नहीं है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ की विकेट ऑस्ट्रेलिया की अलग है। यहाँ हम हारे हैं, एक तो हम इन विकेटों पे खेल नहीं पाए, स्पिन हम खेल नहीं पाए, और नॉर्मल क्रिकेट खेली यार, वो नॉर्मल क्रिकेट खेली न्यूजीलैंड ने, यही इनके स्पिनर वहां पर थे श्रीलंका में, ये यहाँ थे।
हम्म।
हमने ऐसे खेला कि जैसे हम भूल, हम भूल गए कि स्पिन कैसे खेलते थे, ओ माय गॉड। और वो मैंने देखी थी, भाई ने कहा था एक ने कि एबी क्रिकेट नहीं कहा था शायद से, किसने कहा था कि अगर सोचो ये तो ये है, अगर मुरलीधरन और शेन वॉर्न होते तो हम तो बिल्कुल नहीं खेल पाते, जो लेजेंड है बिल्कुल ही अलग लेवल के।
तो हाँ। हाँ हाँ।
भाई बहुत सोचने वाली बात है, लेकिन अभी ये सब भूल जाओ स्पिनिंग ट्रैक का, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में इतनी भयंकर स्पिन होती नहीं है, वो नॉर्मल विकेट होती थोड़ी फास्ट पेस है, जो कि नॉर्मली आजकल आदत पड़ी हुई है।
बट चार जीतने।
मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं है। मिलते हैं वीडियो के साथ, बाय बाय, टेक केयर।